यदि आप किसी प्रवेश परिक्षा या विभिन प्रतियोगी परिक्षाओं या गौर्मेंट जॉब्स के लिए एपलाई कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो आप समाने ग्यान जर्नल डॉलेज के इस मौक टेस्ट द्वारा अपनी तैयारिया जाच सकते हैं इन में से कुछ कोशन इजी कुछ टफ एंड कुछ इजी टू मौडरेट लेवल के हैं परन्तो याद रखने है तू अत्यन्ती महत्पूर है बहुत नॉलेजिबल वीडियो है इसे बिल्कुल भी मिस ना कीजेगा नमस्कार मैं कवीता आप सभी का अपने यूटूब चैनल नागरिकों को विभीन सरकारी सेवाएं प्रदान करने के लिए जन सेवक नामक योजना आरंब की गई है ओप्शन्स है तमिलाडू बी करनाटक सी केरेलां और डी ओडिसां आंसर इज करेक्ट आंसर करनाटक बी नेक्स्ट वन कोश्ट नमबर सैकेंड केंद्रिश्रम और रोजगार मंतराले ने स्रमिकों वाव रोजगार प्रदाताओं की सिकायतों के निवारण हेतु किस नाम से एक पोटल लॉंच किया है ओप्शन्स आर ए संतुष्ट पोटल बी मुहिम पोटल सी सुनवाई पोटल या डी जागरुक पोटल तो इसका करेक्ट आंसर है ए संत पोर्टल. नेक्स्ट वन कोश्ट नमबर थर्ड, प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी, द्वारा संसत में की गई घोष्णा के अनुसार, राम मंदिर ट्रस्ट का नया, क्या नाम रखा गया है? A. स्री राम सेवा समीति, B. स्री राम जनम भूमी कल्यार समिती या C. स्री राम मंदिर सेवा ट्रस्ट या D. स्री राम जनम भूमी तीर्थ चेत्र इसका correct answer है आपका क्या है? D. स्री राम जनम भूमी तीर्थ चेत्र Next, किस दक्षिन एशियाई देश ने क्लासिक स्वाइन फीवर को नियंत्रित करने के लिए नया टी का विक्सित किया है? ओप्षिन आर A. पाकिस्तान B. मयनमार C. भारत या D. पाकिस्तान इसका correct answer है C. भारत Next, कोशन इस कोशन नमर फेप्ट निम्ण पंक्ति किसके लिए प्रसीद है? चूडा मत मांगे सेनानी सर काट दे दियो छत्रानी ओप्षन सला कंबर B. आनंद कंबर C. रूप कंबर D. बिजे कंबर इसका correct answer है A. सला कंबर Next, कोशन नमर शेख्ष्ट खाद्यानों की क्रशी सरप्रथम प्रारंब हुई थी ओप्षन सार नब पाशान काल में मद्य पाशान काल में C. पुरा पाशान काल में या D. प्रोटो एतिहासिक काल में तो इसका correct answer है A. नब पाशान काल में Next, कोशन नमर शेख्ष्ट भारती सभिधान सभा के पहले अध्यक्ष कोन थे? Very easy question Direct answer बता देती हूँ C. डॉक्टर राजेंद्र प्रसाथ Now new question is Question number 8 भारत में कौन सी परवत श्रेणी केबल A की राजे में फैली है Options are A. अरावली B. सत्पूडा C. अजन्ता या D. सास्त्री और इसका correct answer है आपका C. अजन्ता Now last to second question is Question number 9 10th नेट के उप्योग की गती को किसमें परिभासित किया जाता है A. option K. B. P. S. B. D. B. या C. M. B. P. S. या D. M. B. और इसका correct answer है As we know that very well A. K. B. P. S. Next one Last of all question number 10 निमलिकित निर्तियों में से किस एक में एकल निर्ते होता है Options are A. मड़ी पूरी या D. O. D. C. और इसका correct answer है मोहिनी अटम That's mean option C will be correct तो I hope आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा काफी knowledgeable लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और ऐसी informative वीडियो के लिए इस चैनल के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और साथ ही ऐसी knowledgeable informative वीडियो के लिए बैल आइकोन को भी जरूर प्रेस करें तो मिलते हैं फिर एक new educational update के साथ तिल देन ओकी बाई स्टी हों स्टी सेफ